Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, क्या एक साथ दो डिग्री कोर्स करने का कोई फ़ायदा होता है या फिर ये पूरी तरह से इलीगल होता है? इसका फ़ैसला कौन करता है? सुप्रीम कोर्ट ने एक याचिका में ये नोटिस किया कि सुप्रीम कोर्ट को ये निर्धारित करना है कि क्या एक ही समय पर ली गई दो डिग्रियाँ किसी भी रोजगार के लिए यानी कि एम्प्लॉयमेंट के लिए लीगल मानी जा सकती हैं। इस केस की सुनवाई जस्टिस के एम जोसेफ और जस्टिस ऋषिकेश रॉय की बेंच कर रही थी। मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के आदेश को यहाँ पर चुनौती दी गई थी, जिसके अगेंस्ट ये अपील दाखिल की गई थी। याचिकाकर्ताओं की याचिका को इस आधार पर खारिज किया गया था कि मास्टर डिग्री और बैचलर ऑफ एजुकेशन की डिग्री एक साथ मान्य नहीं होगी, क्योंकि इससे डिग्री की लीगलिटी और टीचर्स के रूप में उसकी नियुक्ति खतरे में पड़ सकती है। 2018 में मध्य प्रदेश के व्यावसायिक परीक्षा मंडल ने हाई स्कूल के टीचर के लिए एक विज्ञापन निकाला था। इस मामले में याचिकाकर्ता ने जीव विज्ञान में आवेदन पत्र भरा था। इस मामले में याचिकाकर्ता ने जूलॉजी के टीचर के लिए आवेदन भरा था। यहाँ पर पता चला कि उसकी एमएससी 2008 से 2010 तक डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम के जरिए से लिया था और 2009 में उसने बीएड के एक सामान्य छात्र के रूप में दाखिला लिया और 2010 में उसने परीक्षा दी। लेकिन एमपी स्कूल शिक्षा सेवा भर्ती नियम 2018 के अनुसार टीचर के रूप में काम करने के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री थी। इसके अलावा 23 जून 2020 को एक आदेश जारी किया गया था जिसमें ये कहा गया था एक ही साल में दो डिग्रियां रखने वाले उम्मीदवार को अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति एक ही साल में दो डिग्रियां लेता है तो उसका एक साथ इस्तेमाल नहीं कर सकता। अगर कोई व्यक्ति दो डिग्री कोर्सेज को एक साथ करता है तो उसका एडवांटेज वो एक साथ कभी नहीं उठा सकता। तो एक डिग्री कोर्स कंप्लीट होने के बाद ही दूसरी डिग्री कोर्स में अप्लाई करना चाहिए। तो होप फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।